बात करेंगे हम फिरोजाबाद की जहाँ पर पानी की किल्ला से चंद जीवन अस्त व्यस्त हो गया है बड़ी ही मुश्किलों से वहाँ पर लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं और ऐसे में तमाम समस्याएं उनके सामने आ रही हैं गर्मी के बढ़ते ही फिरोजाबाद में पानी की किल्ला शुरू हो गई थी जो अब भयावे रूप अक्तियार करती जा रही है फिरोजाबाद के आनंद नगर में पिछले 5 दिनों से पानी नहीं आ रहा है जिसके चलते लोगों ने हंगामा खड़ा कर दिया है और वही नाराज लोगों ने आस्वाबाद मार्ग भी जाम कर दिया है और बाइपास रोड पर जाम लगा रही महिलाओं का कहना है कि करीब हफते भर से उनके घरों में पानी नहीं आया है जिसकी वज़े से जन जीवन भी अस्टवेस्ट हो गया है काफी परेशानियों का सामना करने के बाद लोगों ने बाइपास रोड जाम कर दिया है लोगों में आकरोश बढ़ता ही जा रहा है क्योंकि प्रदर्शन करने के बावजूद भी नगर निगम ने अभी तक पानी की समस्या को नहीं सुलचाया है यहां के टैंकरों से भी पानी नहीं आ रहा है वहीं इलाके के पाश्चत का तो कहना ये भी है कि बीजेपी की सरकार है और बीजेपी पार्टी के महापौर भी है फिर भी पानी की गंभीर समस्या बनी हुई है फिलाल जल निगम के अधिकारियों ने आश्वासन दे कर जाम तो खुलवा दिया है लेकिन पानी की आपूर्ती अभी भी सुनश्चित नहीं की गई है और इसी खबर पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे वरेश सहयोगी राजीव उजाजी है जो कि नैशनल वोईस की असोसियेट एडिटर है उनसे बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिए किस तरह की समस्या है वहां के जो लोग हैं वो जहल रहे है राजीव जी लगतार इस तरह की स्थिति वहां पर देखने को मिल रही है सरकार बीजेपी की डबल इंजन की सरकार है देश में भी प्रदेश में बी और उसके बाद महापौर भी क्यों नहीं प्रशाचन ठीक तरीके से काम कर पा रहा है फिर क्यों नहीं इस किल्लत से कि एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि पूरा देश की पच्छतर फीजदी आवादी गंबीर पानी के संकट से जूज रही है और ग्रामीर इलाकों में 84 फीजदी गाओं में तो पानी नहीं और जहां पानी उसमें 70 फीजदी प्रदूशित है दूसरी गंबीर चि जिम्मेदारी बनती है लेकिन वो पानी लाएं कहां से यह पानी का जो संकट आया एक दो दिन का नहीं है आपको याद होगा कि इदर लगातार पिछले कई वर्षों से सामाने मांसून है उसके बाद बाड़ आती है पानी आता है बैस आता समुदर पे चला जाता है फिर भ अला तीसरा विश्युद पानी को लेकर लड़ा जाएगा तो वो पूरी हालात हम हर शहर हर गाओं उसमें फिरोजाबाद है और जो डार्क जोन कहा जा रहा है जिसमें आगरा है मैन पूरी है और यह धीरी दिने फैलता जा रहा है बंदेल खट में पहले से पानी की समस्या पानी के कमी से जमीन उसर हो जा रही है लेकिन अब यह तो एक जल प्रवंदन का मामला है अगर हमने अपने जल प्रवंदन को ठीक नहीं किया तो इस तरह के समस्या आएंगी पानी है लेकिन हम जहां पानी है उसको हम पी नहीं सकते पानी बहुत नीचे चला गया है दो ती तो इसके लिए तो हम एक दो दिन माली या हमने प्रयास करके पांच छे दिन हपके दस दिने समस्या शुल जा दिया लेकिन ये तो सतत इस पर प्रयास करना होगा इसमें बाकी से पानी के समस्या परयावरंसी जुनी है और ये हमको समझना होगा और इसके लिए एक व्रिहत नीती बनानी होगी और बहतर जल प्रमंदिन पर काम करना होगा बिल्कुल तो कहीं नहीं काम करने के इसमें जरूरत है और जिस तरह से फिरूजाबाद की जनता लगातार परिशान चल रही है उनको कब निजात मिलेगी ये भी अपने आप में बड़ा सवाल है हलाकि जो जिम्मेदार हैं वो अभी तक कुछ भी बोलने से बचते नजर आए है और अभी तक रोने कोई ऐसी बात नहीं कही है निकल कर सामने आने की कि आखिर में कब तक फिरूजाबाद की जनता है उसे इस पानी की समस्या से निजात मिलेगी